आपने सड़क के किनारे शाम को भेल बेचते हुए कई लोगों को देखा होगा। बहुत से लोग भेल खाना पसंद करते हैं। मुझे यकीन है कि आप भी करते हैं। भेल को अंग्रेज़ी में Puffed rice भी कहा जाता है। हिंदी में इसे Murmura के नाम से जाना जाता है। जो लोग इसे पसंद करते हैं, वे इसे एक स्वादिष्ट नाश्ता मानते हैं, लेकिन इसके कई फायदे भी हैं। ये calcium, fiber और अन्य आवश्यक चीज़ों से भरा हुआ है। अंग्रेज़ी में bhel puri शब्द तो आप सब जानते ही हैं। हालाँकि पश्चिम बंगाल में इसे jhaal muri कहा जाता है। इसे कई तरह से खाया जा सकता है। कुछ इसे सादा खाते हैं और बच्चे भी इसका आनंद लेते हैं। किसी को सूखी भेल पसंद है तो किसी को गीली भेल। ये बहुत स्वादिष्ट होता है। अब मैं आपको इसके स्वास्थ्य लाभों के बारे में बताने जा रही हूँ। ये मत सोचिए कि ये महँगा होता है। आप इसे सड़क किनारे विक्रेता से सस्ते में खरीद सकते हैं। आप इसे विभिन्न सामग्रियों के साथ उपयोग कर सकते हैं। ये है इसके पांच फायदे। Murmura पाचन में सहायता करता है और एसिडिटी और गैस को रोकता है। यह पाचन क्रिया को बढ़ाता है। यह दस्त को रोकने और कब्ज दूर करने में भी मदद करता है। यह आंत के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। लोग कुछ ना कुछ नाश्ता करते रहते हैं, जिससे उनका वजन बढ़ता है। यह स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। वहीं Murmura खाने से पाचन क्रिया तेज होती है और आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है। यह बार-बार नाश्ता करने की आदत को रोकता है और आपके वजन को बनाए रखता है। जंक खाने की बजाय लंबे समय तक पेट भरा रहने के लिए Murmura खाइए और हेल्दी रहिए। आपने ग्लोइंग, बिना मुहासे और टाइट स्किन वाले लोगों को देखा होगा। तो ये कैसे होता है? यह Murmura की वजह से होता है। इसे खाने से दाग धब्बे, झुर्रियाँ, लटकती त्वचा, गंदगी दूर होती है, धूप से होने वाली क्षति से बचाव होता है और खुजली वाली त्वचा के चटकों से भी राहत मिलती है। यह त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद होता है।
वरिष्ठ नागरिकों और युवाओं को समान रूप से जोड़ों के दर्द का अनुभव होता है। Murmura खाने से आप हड्डियों को मजबूत बना सकते हैं। यह हड्डियों और जोड़ों को सहारा देगा क्योंकि इसमें कई महत्वपूर्ण पोषक तत्व हैं। यह हड्डियों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। Murmura रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ावा देता है और बुखार, संक्रमण, खांसी, जुकाम और किसी भी तरह की बीमारी से बचाता है। देखिए इतने फायदे। इसे सस्ता नाश्ता मत समझिए। यह आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। यह बिल्कुल महंगा नहीं है, यह सस्ता है। तो इसे खाइए और स्वस्थ रहिए।